नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। divyang pension योजना, विधवा पेंशन योजना, बुजुर्ग पेंशन योजना, सभी पेंशन लाभार्थियों के लिए आज की यह जानकारी, यह खबर बहुत ही ज़रूरी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार द्वारा और यहाँ पर पेंशन समाज कल्याण योजना के अंतर्गत सभी पेंशन लाभार्थियों को एक s.m.s भेजा जा रहा है, मैसेज भेजा जा रहा है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बताया गया है, क्या बताया गया है आप इस वीडियो में जानने वाले हैं। यदि आप मैसेज देखकर जल्द से जल्द यह कार्य नहीं करते हैं तो दोस्तों जो आपकी पेंशन है वह बंद भी की जा सकती है और रद्द भी हो जाएगी। अब दोस्तों किन पेंशन लाभार्थियों को करना है और किन्हें नहीं करना, किन व्यक्तियों के पास मैसेज भेजा जा रहा है और किन व्यक्तियों के पास नहीं भेजा जा रहा है, आखिरकार क्या कारण है ये मैसेज भेजने का, ये संपूर्ण जानकारी आज आप इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको सभी जानकारी डिटेल वाइज में बताते हैं। समाज कल्याण की तरफ से एक ताज़ा अपडेट जारी किया गया है। इस ताज़ा अपडेट में सभी पेंशन लाभार्थियों को दिव्यांग, विधवा, बुजुर्ग, कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों के मोबाइल पर एक मैसेज भेजा जा रहा है। इस मैसेज कई लाख ऐसे पेंशन लाभार्थी हैं जिन्होंने पेंशन फॉर्म भरते समय मोबाइल नंबर दिया था, वह खो गया है, रद्द हो गया है। इसी कारण की वजह से लाखों पेंशन लाभार्थी ऐसे हैं जिनके पास यह यह मैसेज उन्हें नहीं मिल पा रहा है, उनके पास नहीं पहुंच पा रहा है। जिन पेंशन लाभार्थियों ने आवेदन करते समय अपना मोबाइल नंबर दिया था और अभी भी उनके पास वह है मोबाइल नंबर चल रहा है तो उन्हें मैसेज प्राप्त हो रहा है। समाज कल्याण की तरफ से सभी पेंशन लाभार्थियों को जो मैसेज भेजा जा रहा है उनके मोबाइल पर उसने दोस्तों उस मैसेज में क्या बताया गया है वह आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आप मैसेज जान लीजिए कि मैसेज में क्या बताया गया है। यहाँ पर दोस्तों लिखा है आपके आवेदन पंजीकरण संख्या निराश्रित महिला यानी कि जिस आपकी पेंशन लाभ ले रहे हैं दोस्तों ये व्यक्ति यहाँ पर ये महिला पेंशन का लाभ ले रही थी तो इनके पास निराश्रित महिला का मैसेज भेजा गया है। यदि आप दिव्यांग का मैसेज ले यानी कि divyang pension योजना का लाभ ले रहे हैं तो आपके पास divyang pension pension योजना का मैसेज भेजा जाएगा, यानी कि जिस भी पेंशन का आप ले रहे हैं उसी का मैसेज आपके पास भेजा जाएगा। यहाँ पर लिखा है निराश्रित महिला पेंशन। दोस्तों यहाँ पर आधार सत्यापन हेतु नाम, दोस्तों नाम जैसे आप लिंग संशोधन कराते हैं या फिर नाम संशोधन कराते हैं उसका हेतु अनुरोध विभाग द्वारा अप्रोच कर लिया गया है। देख रहे हैं दोस्तों आप यहाँ पर यह मैसेज भेजा गया है।
अब दोस्तों आपको इसका मतलब बताते हैं, इसका क्या अर्थ है इस मैसेज का। सबसे पहले अर्थ से पहले आप ये जानिए, जिन व्यक्तियों की काफ़ी ज़्यादा पुरानी pension है और उनका जो मोबाइल नंबर है आवेदन करते समय दिया था वह नंबर खो गया है, अब याद नहीं है कौन सा नंबर दिया था कौन सा नहीं दिया था, तो दोस्तों उनके पास यह मैसेज नहीं पहुंच पा रहा है। जिन व्यक्तियों के पास नंबर याद है और उन्होंने अपना नंबर दिया हुआ है, अभी भी उनके पास चल रहा है, तो उनके पास ये मैसेज आ चुका था। दोस्तों समझिएगा क्या अर्थ है, अब आपको अर्थ बताते हैं। मान लीजिए एग्जाम्पल तौर पर आप समझिए, आप एक pension धारक pension धारक हैं और आपने अपने नाम में या मेल है फीमेल है संशोधन कराया है, किसी भी गलती में आपने संशोधन कराया है, तो दोस्तों आपके पास ये अपडेट का मैसेज यहाँ पर आ चुका है। अपडेट का यानी कि आपने ऑनलाइन अप्रूवल आपके यहाँ पर जो गलतियाँ थी उसे अप्रूवल मिल चुका है। अप्रूवल होने के बाद दोस्तों आप अपनी pension का ई के वाई सी करा सकते हैं। ई के वाई सी आपको कराने के लिए आपके पास दो दस्तावेज होने चाहिए। पहले तो आपका आधार कार्ड है, फिर आपका मोबाइल नंबर है। अब दोस्तों जल्द से जल्द जिनके पास ये मैसेज आया हुआ है वे अपनी pension का ई के वाई सी करा सकते हैं। दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि हर व्यक्तियों को मैसेज भेजा जाएगा, कुछ ऐसे व्यक्ति भी हैं जिनका यहाँ मोबाइल नंबर खो चुका है, उनके पास मैसेज नहीं आया है। यानी कि जितने भी pension लाभार्थी हैं और कितनी ही पुरानी pension का आप लाभ ले रहे हो, तो दोस्तों जल्द से जल्द जितनी पुरानी pension है उन व्यक्तियों को दोस्तों 101% अपनी pension का ई के वाई सी कराना ही कराना है। अगर नहीं कराते हैं तो दोस्तों यहाँ पर वे अपात्र माने जाएंगे और उनकी pension यहाँ पर बंद की सक, की जा सकती है और रद्द भी हो सकती है। यानी कि अब से लगाकर और पुराने जितने भी पुराने pension धारक है, पाँच साल पुराने, छः साल पुराने, सात साल पुराने, सभी को अपनी pension का ई के वाई सी कराना अनिवार्य है, सरकार ने अनिवार्य किया हुआ है। दोस्तों नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर जाकर अपनी pension का ई के वाई सी करा लीजिए यदि आप अपनी pension बचाना चाहते हैं और चाहते हैं कि हमें भी भविष्य में यह pension का लाभ मिलता रहे सरकार द्वारा। आप नज़दीकी C S C S C centre पर जाइए। जिन व्यक्तियों ने pension का ई के वाई सी नहीं कराया वह जल्द से जल्द ई के वाई सी करा लीजिए, क्योंकि आने वाले आने वाले समय में जल्द से जल्द हो सकता है कि जून के महीने में जून के महीने के अंत में आपकी pension आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दी जाए। यानी कि कभी भी सरकार द्वारा pension लाभार्थियों की जो pension है वह ट्रांसफ़र की जा सकती है। इसलिए आप ज़्यादा विलंब ना करें, जितनी जल्दी हो सके यहाँ पर अपनी pension का ई के वाई सी पूरा करा लीजिए। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।